SSTP classes में स्वागत है बच्चों। आज मैंने इकाई आठ प्रेस संस्कृति एवं राष्ट्रवाद का बहुत ही लघुत्तरी का पहला प्रश्न लिया है। छापाखाना के बारे में बीस शब्दों में लिखें। छापाखाना पहले समझ लेते हैं। छापाखाना, छापाखाना दो अर्थ, दो शब्दों से मिलकर बना है। छापा मतलब चिन्ह या चित्र उकेरना और खाना का मतलब घर होता है। तो इस प्रकार छापाखाना दो शब्दों से मिलकर बना है, छापा और खाना। छापा का अर्थ कोई शब्द या चित्र उकेरना होता है, चित्र उकेरना होता है और खाना का अर्थ घर होता है। यहाँ आप तस्वीर में भी देख सकते हैं छापाखाना छापा जा रहा है। और छापाखाना का आविष्कार सबसे पहले कहाँ हुआ बच्चों? चीन में हुआ। तो इस प्रकार जिस घर में कोई अक्षर या चित्र छापे जाते हो उसे छापाखाना कहते हैं। इस प्रकार जिस घर में कोई अक्षर या चित्र छापे जाते हो उसे ही क्या कहते हैं? छापाखाना कहते हैं। और छापाखाना का आविष्कार सबसे पहले चीन में माना जाता है। कहाँ माना जाता है बच्चों? चीन में माना जाता है। छापाखाना के आविष्कार का महत्व उतना ही है जितना इस भौतिक संसार में आग, पहिया और लिपि की। सबसे पहले हम लोगों ने आग का आविष्कार किया, फिर पहिए की, फिर लिपि की। इसने अपनी उपस्थिति से पूरे विश्व की जीवन शैली को एक नया आयाम प्रदान किया। और छापाखाना बाद में जो है जर्मनी में भी गुटेनबर्गों द्वारा जो है स्थापित की जाती है। बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों। ये कैसा लगा वीडियो हमें ज़रूर कमेंट करके बतावें।